पोर्स टू के असफलता से ये बात और पुखता हो गई है कि जॉन अबराहम का हाल भी अभिशेक बच्चन जैसा है भीर में वेखप चाते हैं लेकिन जब बात अकेले के दम पर फिल्म चलाने की आती है तो जॉन के मजबूत कंधे भी ये भार नहीं उठा पाते फोर्स टू ने बॉक्स ओफिस पर पहले दिन 6 करोड रुपे से शिरवात की थी लेकिन ये आकड़ा प्रभावशाली नहीं था साड़े 6 करोड रुपे के साथ दूसरे दिन कलेक्शन में मामूली बढ़त हुई तीसरे दिन आकड़ा 7 करोड रुपे तक पहुचा पाच दिनों में ये फिल्म लगभख 25 करोड रुपे का कलिक्शन करपाई है फोर्स टू को अपनी लागत वसूलने के लिए लगभख 45 करोड रुपे का आकड़ा पार करना है ये आकड़ा अब असंभभ हो गया है फिल्म के लाइफटाइम कलिक्शन 40 करोड से भी कम रहेंगे इस आधार पर फिल्म फ्रॉप हो गई है